कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए गहलोत सरकार ने अब तक का सबसे बड़ा फैसला लिया है। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए राजस्थान सरकार ने 22 से इकतीस इकतीस मार्च तक राज्य में lockdown घोषित कर दिया है और इस lockdown से अब जितने भी बाहर की जो गाड़ियाँ हैं, परिवहन के जो सरकारी साधन हैं वो सब अब बंद कर दिए जाएंगे। इसके साथ में रोडवेज की जो गाड़ियां हैं वो भी नहीं चलेगी। और सबसे खास बात यह है कि इस lockdown के दौरान सब्जियां, डेयरी और मेडिकल और जो दैनिक ज़रूरत की जो चीज़ें हैं, जो बिक्री करने वाली चीज़ें हैं, उनकी जो दुकानें हैं वो खुली रहेंगी और सभी आवश्यक सेवाओं को छोड़कर संपूर्ण राजस्थान इस वक्त मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने घोषणा कर दी है कि 31 मार्च तक बंद रहेगा। किसी भी प्रकार से कोई भी इधर से उधर नहीं जाएगा। सबको अपने घरों पर रहने के लिए स्पष्ट दिशा निर्देश दे रही हैं दे दिए हैं। धारा एक सौ चवालीस पूरे राजस्थान में लगी हुई है। आज आ, देर रात तक जो अभी बैठक अंदर चल रही है मुख्यमंत्री के घर आवास के ऊपर ही, वहाँ पर ये तमाम फैसले लिए जा रहे हैं और आज जो फैसले मीटिंग के अंदर लिए गए हैं वो फैसले हम आपको बारी बारी से बताते जा रहे हैं, जिसके अंदर स्पष्ट सरकार ने कह दिया है कि कोरोना संक्रमण आ, को रोकना सबसे बड़ी चुनौती है इस वक्त और राजस्थान इसके अंदर जीत कर बाहर निकलेगा और इसीलिए आम लोगों से ये अपील की जा रही है। और ये देखने में भी आ रहा था कि धारा एक सौ चवालीस की पालना प्रदेश के अंदर उस तरीके से नहीं हो रही थी जिस तरीके से होनी चाहिए थी। हालात भीलवाड़ा और झुंझुनू के जिस तरीके से बने, ऐसे हालात दूसरे जिलों के ना बने, इसीलिए सरकार ने कोरोना संक्रमण की समीक्षा बैठक बुलाई और उसके अंदर बहुत सारे महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं, जिसके अंदर lockdown का सबसे बड़ा फैसला लिया गया है। उसके साथ साथ मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ये स्पष्ट कर दिया है कि तमाम आवश्यक सेवाओं के अतिरिक्त जितनी भी समस्त राजकीय और निजी कार्यालय हैं, मॉल्स हैं, दुकानें हैं, फैक्ट्रियां हैं, सार्वजनिक परिवहन है, ये सब बंद रहेंगे। अब ये सब नहीं चलेंगे, ना ही खुलेंगे। उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि इस वैश्विक महामारी से निपटने के लोगों को घरों में रहना बेहद ज़रूरी है। उसके साथ उन्होंने कहा है कि संकट के इस दौर में सरकार प्रदेशवासियों के साथ खड़ी हुई है, वो सबका हित चाहती है और इसीलिए इतने कठोर फैसले इस वक्त उनको लेने पड़ रहे हैं। उन्होंने एक एडवाइजरी भी जारी जारी की है और उसके लिए कहा है कि स्थिति को नियंत्रण से बाहर ना हो जाए, इसके लिए जो अधिकारी हैं वो इसकी कड़ाई से पालना करवाएं। इसके लिए कलेक्टरों को भी आदेश जारी कर दिए गए हैं। उसके साथ साथ उन्होंने दैनिक जो फैसले हैं जो सरकार के लिए लेने हैं, कोरोना वायरस महामारी को रोकने के लिए जो दैनिक फैसले लेने हैं, उसके लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोर ग्रुप एक गठित किया है और इस कोर ग्रुप के अंदर सरकार के जो महत्वपूर्ण निर्णय और जो फैसले हैं उनको क्रियान्वित कराया जाना है। इसकी जिम्मेदारी इनकी रहेगी, जिसके अंदर अतिरिक्त मुख्य सचिव गृह और परिवहन राजीव स्वरूप इसकी अध्यक्षता करेंगे और उनकी अध्यक्षता के अंदर एक कोर ग्रुप गठन किया गया है, जिसमें अतिरिक्त मुख्य सचिव ग्रामीण विकास, प्रमुख शासन सचिव सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता, शासन सचिव खाद्य एवं आपदा प्रबंधन, शासन सचिव सामान्य प्रशासन, शासन सचिव श्रम और संबंधित विभागों के अतिरिक्त मुख्य सचिव, प्रमुख शासन सचिव और शासन सचिव सदस्य इसके अंदर, इस ग्रुप के अंदर शामिल होंगे। ये कोर ग्रुप जो है वो lockdown और अन्य जो पाबंदियां आम जनता के ऊपर लगानी है उसकी निगरानी करेगी, उनके लिए आदेश की पालना करेगी। साथ कर विशेषकर जो गरीब और वंचित वर्ग है उनकी जो आवश्यकताएं हैं, उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कई महत्वपूर्ण निर्णयों के ऊपर भी ये फैसला करेगा, उसको उसकी पालना करवाएगा, सरकार को उनकी जानकारी लगातार देगा, सरकार से निर्देश लगातार लेकर जो गरीब और वंचित वर्ग है उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति करेगा। सरकार ने इसके साथ साथ एक महत्वपूर्ण फैसले भी किए हैं, क्योंकि कई लोग प्रदेश के अंदर इस वक्त फंसे हुए हो सकते हैं, मजदूर वर्ग का बहुत ख्याल रखा है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने, उनके लिए फैसले किए हैं, क्योंकि जो रोजाना कमाने और खाने वाले जो लोग हैं उनके लिए सरकार ने घोषणा की है। एनएफएसए से जुड़े जितने भी परिवार हैं, जितने भी परिवार प्रदेश के अंदर आते हैं, उन सबको दो महीने का जो गेहूं है वो सरकार ने घोषणा की है कि उनको निःशुल्क गेहूं दिया जाएगा। दो महीने का गेहूं है वो निःशुल्क दिया जाएगा, क्योंकि आपदा के इस दौर में लोगों को खाद्य सामग्री के किसी प्रकार से कोई परेशानी नहीं आए, इसलिए मुख्यमंत्री ने यह फैसला लिया है। और राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से जुड़े एक करोड़ से अधिक परिवारों को, जिनको एक रुपये और दो रुपये प्रति किलो गेहूं में गेहूं मिलता है, उन्हें उनके लिए सरकार ने घोषणा की है। मई माह तक गेहूं उनको निःशुल्क दिए जाने के सरकार ने स्पष्ट निर्देश दिए हैं। इसके साथ साथ शहरी क्षेत्रों के अंदर जो जरूरत जरूरतमंद परिवार हैं उनको खाद्य सामग्री के पैकेट डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे और इसके लिए जितने भी शहरी क्षेत्र के अंदर स्ट्रीट वेंडर्स हैं, दिहाड़ी मजदूर हैं और जो जरूर ज़रूरतमंद परिवार हैं, जो भी ज़रूरतमंद परिवार हैं जो एनएफएसए की सूची से बाहर हैं, उन लोगों को एक अप्रैल से दो महीने तक आवश्यक खाद्य सामग्री के पैकेट सरकार के माध्यम से निःशुल्क उपलब्ध करवाए जाएंगे। इसकी भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने घोषणा की है। ये तमाम जो पैकेट होंगे खाने के, ये सभी जिला प्रशासन और नगर पालिकाओं, नगर निगम, नगर परिषद के माध्यम से उनके सहयोग से ये उपलब्ध करवाए जाएंगे। इसके लिए सरकार बहुत चिंतित है कि किसी भी प्रकार से भुखमरी जैसी हालात इस महामारी के अंदर पैदा नहीं हो, इसीलिए सरकार ने ये कड़े फैसले लिए हैं। खाने की खाद्य सामग्री के पैकेट डिस्ट्रीब्यूशंस का भी ध्यान रखा है। इसके साथ सरकार ने एक बड़ा फैसला भी लिया है, जिसमें सामाजिक सुरक्षा पेंशन का मामला है, उसको भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने उसके ऊपर भी फैसला किया है, जिसमें अप्रैल के प्रथम सप्ताह के अंदर सामाजिक सुरक्षा पेंशन का वितरण किया जाता है और वितरण इस बार हो जाएगा। किसी प्रकार से आर्थिक परेशानियों का सामना प्रदेश में ना करना पड़े, इसके लिए पेंशनधारियों को आ, सरकार ने अप्रैल माह के प्रथम सप्ताह तक सारे लाभार्थियों को पेंशन जो है वो उनके खाते में ट्रांसफ़र करने के लिए कह दिया है, इसके लिए दिशा निर्देश दे दिए हैं। इसके साथ सरकार ने जो फैक्ट्री के श्रमिक हैं उनके लिए भी एक कड़ा फैसला लिया है। इस lockdown के दौरान पूरे राजस्थान में जब lockdown रहेगा तो कोई भी फैक्ट्री श्रमिक मजदूर काम पे नहीं जा पाएगा और इसके लिए स्पष्ट आदेश उन्होंने दे दिया है। श्रम विभाग को साफ तौर पर दिशा निर्देश दिया है कि किसी भी किसी भी मजदूर का आ, मजदूर को नौकरी से नहीं निकाला जाएगा और उसको वेतन के साथ अवकाश दिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने यह अपील भी की है और इसको लेकर निर्देश भी दिए हैं। उन्होंने साफ कर दिया है कि लॉकडाउन के दौरान जितनी भी फैक्ट्रियां हैं वो बंद बंद रहेंगी और उनके अंदर काम करने वाले मजदूर अपने घर पर रहेंगे। उसमें से किसी भी मजदूर की नौकरी नहीं जाएगी और इस पूरे अवधि के दौरान उनको वेतन दिया जाएगा, वेतन वेतन के साथ में अवकाश दिया जाएगा और इसके ऊपर निगरानी और इसकी कड़ाई से पालना करने के लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने श्रम विभाग को स्पष्ट निर्देश दे दिए हैं। फैक्ट्री प्रबंधकों से निरंतर संपर्क रखा जाए, इसके लिए भी उन्होंने आदेश दे दिए हैं। और ऐसा अगर किसी भी श्रमिक और मजदूर के साथ ऐसा अगर होता है तो वो श्रम विभाग को इसके बारे में शिकायत भी कर सकता है। ये बेहद महत्वपूर्ण फैसले आज सरकार ने लिए हैं। देर रात तक महत्वपूर्ण बैठक चलती रही और इस बैठक के दौरान कई समीक्षाओं की रिपोर्ट भी आई है, जहां से प्रदेश के अलग अलग हालात भी सामने आए हैं। कोरोना वायरस को लेकर राजस्थान में धारा 144 लगी हुई है, लेकिन उसकी उस स्तर से पालना नहीं हो रही थी जिस तरीके से, जिस कठोरता के साथ पालना होनी चाहिए थी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का साफ तौर पर कहना है कि प्रदेश के अंदर लोग इधर से उधर ना जाएं, क्योंकि जो कोरोना वायरस है वो किसी भी शख्स के साथ जो उसके संक्रमित है वो अगर कहीं भी ट्रैवल करता है तो इससे वायरस फैलने का डर, सबसे संक्रमित होने का डर जो है वो सबसे ज़्यादा रहता है। और इसीलिए आज ये महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं। आ, सरकार ने यह भी स्पष्ट कर दिया गया है कि इनको लेकर लगातार मॉनिटरिंग की जाएगी। आ, किसी को भी अगर कोई शिकायत है तो डिस्ट्रिक्ट के कलेक्टर को जाकर सीधी किसी भी प्रकार की शिकायत कर सकता है।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः।
अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।